लोकसभा चुनाव के रण में सभी दल कूद गए हैं। bjp का दावा है कि इस बार 400 से ज़्यादा सीटें एनडीए के खाते में आएगी। इस बीच बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने bjp पर हमला करते हुए कहा कि देश में कुछ समय से अति गरीब परिवारों को अस्थायी तौर पर फ्री में जो थोड़ी बहुत खाद्य सामग्री दी जा रही है, उससे भला होने वाला नहीं है। यह भी पता चला है कि चुनाव के दौरान भाजपा आरएसएस के लोग गांव-गांव जाते हैं, अपना थैला लटकाते हैं और कहते हैं कि मोदी ने आपको खाद्य सामग्री दी है, दाल दिया है, चावल दिया है और उसके साथ नमक भी दिया है। आपको मोदी जी का नमक जरूर हलाल करना है। मायावती ने यह भी कहा कि इसमें मोदी की मेहरबानी नहीं है, ये आपका अपने टैक्स का पैसा है। गुमराह मत होना। देश की जटिल समस्याओं का समाधान राशन से नहीं, हर हाथ को काम देने से होगा। हमारी सरकार इसका विशेष ध्यान देगी। और मायावती ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए इस वीडियो को।
चुनाव के दौरान bjp और आरएसएस के लोग गांव-गांव में जाते हैं, अपना थैला लटका लेते हैं और गांव-गांव में जाते हैं और जाकर ये कहते हैं कि देखो मोदी जी ने तो आपको खाद्य सामग्री दी है, दाल दी है, आपको चावल दिया है, उसके साथ में नमक भी दिया है। आपको मोदी जी का नमक जरूर हलाल करना है। और आप लोग उनके बहकावे में आकर तो अपना वोट उनको दे देते हैं कि भाई नमक तो जरूर अदा हलाल कर देना चाहिए, नमक खाया है मोदी का हमने। लेकिन आपको मैं ये बताना चाहती हूँ, ये नमक मोदी का नहीं है, बल्कि आप लोगों के टैक्स के पैसे का ये नमक है। इसमें मोदी की कोई मेहरबानी नहीं है। पूरे देश में जो जनता टैक्स देती है, उस टैक्स के पैसे से आप लोगों को ये नमक या दाल, चावल या आटा आदि दिया जाता है। ये कोई इनकी मेहरबानी नहीं है, ये आप लोगों को अपना टैक्स का पैसा है, इसलिए आप लोगों को कतई भी, अ, गुमराह नहीं होना है।
वैसे आपको क्या लगता है हमारे इस पूरे वीडियो से, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। ऐसे ही तमाम वीडियो को देखने के लिए बने रहिएगा ANA News के साथ।